Hello students, welcome to genius ias। तो आज हम बात करेंगे MCQ सीरीज में मेजरिंग डिवाइसेस की। मतलब हमने देखा कि कुछ क्वांटिटीज होती हैं, उनकी यूनिट्स क्या होती हैं, जैसे लेंथ के मीटर है, मास के किलोग्राम है, ये हमने कर लिए हैं, ठीक है। तो उनके लिए कुछ स्पेसिफिक इंस्ट्रूमेंट भी बने होंगे अलग-अलग क्वांटिटीज को मेजर करने के लिए, तो उन्हें बोलते हैं मेजरिंग डिवाइसेस। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा कि जो मेजरिंग यूनिट्स हैं उनके लिए डिवाइसेस क्या हो सकती हैं। तो देखते हैं, टॉपिक के साथ आगे बढ़ते हैं। चलिए, सोनार क्या है? पहले तो सोनार की फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। यानी नेविगेशन आपको पता है कहाँ करते हैं, सी के अंदर या ओशियंस के अंदर, ठीक है। वहां पे साउंड और रेंज को मेजर करने के लिए हम सोनार का यूज करते हैं। तो इसमें जनरली हम पहले वेव्स के देख रहे हैं कि किसका प्रयोग होता है इसके अंदर, ठीक है। इन सोनार वे यूज फर्स्ट आपका रेडियो वेव्स। रेडियो वेव्स जो है किसमें होते हैं, हमारी आयनोस्फीयर में होती है, एटमॉस्फेयर की जो लेयर है, ठीक है, वहां से टकरा के वापस आती हैं। तो ये जनरली हम किसमें यूज करते हैं, कम्युनिकेशन में। क्लियर। नेक्स्ट है हमारा ऑडिबल साउंड क्या है। देखो सोनिक वेव्स होती है, सोनिक सोनिक वेव्स को जो है हम सुन सकते हैं, इसलिए हम उन्हें क्या बोलते हैं, ऑडिबल साउंड वेव्स। उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो होती है 20 टू 20,000 हर्ट्ज। ये है ह्यूमन बींग्स के लिए, ठीक है। ह्यूमन बींग्स के लिए जो ऑडिबल साउंड वेव्स हैं उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, 20 से 20,000 हर्ट्ज। अगर 20 से कम हो, लेस देन 20 सोनिक है तो कम हो गई, क्या हो जाएंगे, इंफ्रासोनिक, लेस देन 20 हर्ट्ज, ठीक है। और अगर 20,000 से ज्यादा है तो क्या होगी, अल्ट्रासोनिक, मोर देन 20,000 हर्ट्ज। तो जो सोनार है उसके अंदर हम साउंड, जो ऑडिबल साउंड वेव्स हैं हमारी, उससे ज्यादा की फ्रिक्वेंसी यूज करते हैं, तो कौन सी वेव्स यूज होंगी आपकी, अल्ट्रासोनिक वेव्स। अल्ट्रासाउंड में भी यूज होती हैं, ठीक है। तो ये है आपका आंसर। क्या होगा, कुछ एनिमल्स में जो है ये 20 से कम हो सकते हैं और 20,000 से ज्यादा हो सकते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कुत्तों को या एलिफेंट को, जो जंगली जानवर होते हैं उनको जल्दी पता लगता है, जैसे कोई भूकंप आने वाला हो या फिर कोई भी दुर्घटना होने वाली हो, क्योंकि उनको जो है फ्रीक्वेंसी बहुत जल्दी फील होती है। क्लियर।
नेक्स्ट हम बात करते हैं the apparatus used to measure intensity of sound. Sound की इंटेंसिटी को हम किससे मेजर करते हैं? तो साउंड की इंटेंसिटी को हम मेजर करते हैं ऑडियोमीटर से। बाकी का क्या है? क्रोनोमीटर क्या होता है? क्रोनोमीटर जो है एंशिएंट ग्रीक के अंदर, मतलब पुराने टाइम में ग्रीक में स्पेशली किसके लिए वॉच की फॉर्म में एक इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता था, तो उसे हम बोलते हैं क्रोनोमीटर। क्लियर है? एनीमीटर कुछ नहीं होता है, एनीमोमीटर होता है। ऑडियोफोन क्या है? जो हियरिंग एड्स आप यूज करते हो, हियरिंग एड, ठीक है, मतलब यानी जो कान के अंदर मशीन लगाई जाती है जिन लोगों को कम सुनता है उसे हम बोलते हैं ऑडियोफोन। क्लियर है? तो ये है आपके apparatus. So intensity of sound को मेजर करने के लिए हम कौन सा एपरेटस यूज करते हैं? ऑडियोमीटर। क्लियर है? Next, which one of the following instrument is used for locating submerged objects in an ocean? हमने देखा था कि नेविगेशन में हम क्या यूज करते हैं? नेविगेशन में हम सोनार का यूज करते हैं, और वो भी किसके लिए? Sound in navigation and ranging, और रेंज का पता लगाना, यानी जो अल्ट्रासोनिक वेव्स हैं वो नीचे जाएंगी और कोई भी अगर ऑब्जेक्ट वहां पे डूबा हुआ है, ठीक है, तो उसका हमें पता लग जाता है जब वो उससे टकरा के वापस आते हैं तो, ठीक है। तो किसका यूज करेंगे हम सबमर्ज्ड ऑब्जेक्ट के लिए? सोनार का। क्लियर है? बाकियों का ऑडियोमीटर हमने देख लिया है, किसके लिए? इंटेंसिटी ऑफ साउंड के लिए, ठीक है। गैल्वेनोमीटर किसके लिए यूज करते हैं? गैल्वेनोमीटर हम यूज करते हैं स्मॉल करंट के लिए, स्मॉल करंट को मेजर करने के लिए, ठीक है। और साथ में उसकी डायरेक्शन, यानी मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों का पता लगाया जाता है, किससे? गैल्वेनोमीटर से। लेकिन जो एमीटर होता है उससे हम लार्ज करंट को तो मेजर कर लेते हैं बट डायरेक्शन का पता नहीं लगा सकते। तो यही डिफरेंस है दोनों में कि ये डिफ्लेक्शन बता देगा कि करंट किस साइड फ्लो कर रहा है, ठीक है। सेक्सटेंट का प्रयोग किसमें करते हैं? सेक्सटेंट का प्रयोग किया जाता है जो हॉरिजॉन्टल होता है, ठीक है, उसके साथ यूनिवर्स में जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं, जितने भी सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स हैं, उनका क्या एंगल बन रहा है, उस एंगल को मेजर करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? सेक्सटेंट का। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है sonar is mostly used by. अब हमें पता है नेविगेशन पर्पस में यूज किया जा रहा है तो कौन यूज करेगा? नेविगेटर्स ही यूज करेंगे। तो sonar is mostly used by navigators.
ठीक है। Next, which of the following is measured by anemometer? Anemometer से हम क्या कर सकते हैं, जो विंड है यानी बहती हुई एयर को हम क्या बोलते हैं, मूविंग एयर को हम विंड का नाम देते हैं। तो विंड जो है किस स्पीड से जा रही है और उसकी डायरेक्शन क्या है, speed with direction is known as velocity. ठीक है, तो वेलोसिटी ऑफ विंड या फोर्स ऑफ विंड जो है किससे मेजर कर सकते हैं हम, एनीमोमीटर से। ठीक है, डेप्थ ऑफ वाटर के लिए हम क्या यूज करते हैं, फैथोमीटर। कभी कभी ये भी पूछ लिया जाता है क्यों, गहराई को हम एक और यूनिट में मेजर करते हैं डेप्थ को, फैथम। ठीक है, किसके इक्वल होता है, 1.8288 मीटर की। ठीक है, तो इसे मेजर करने के लिए हम क्या करेंगे, fathometer. Clear. Intensity of light जो है, लाइट के लिए हम फोटो वर्ड यूज करते हैं, तो फोटोमीटर हो गया। ठीक है, और बाकी वेलोसिटी ऑफ वाटर फ्लो, बाकी जैसे सभी ऑब्जेक्ट के हम वेलोसिटी मेजर करते हैं वो भी इसी से भी कर लेते हैं। Pyrometer is use to measure, अभी हमने किया है किसके लिए, हाई टेम्परेचर के लिए यूज करते हैं। ठीक है, हो गया। एयर प्रेशर को आप किससे मेजर करते हो, बैरोमीटर से, क्योंकि एयर प्रेशर को हम किससे आइडेंटिफाई करते हैं, मतलब बार के, बार की फॉर्म में लिखते हैं, जो कि 760 mm ऑफ Hg के इक्वल होता है या फिर 76 सेंटीमीटर ऑफ Hg। ठीक है, नेक्स्ट है ह्यूमिडिटी को हम मेजर करते हैं हाइग्रोमीटर से, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है। हाइग्रो और डेंसिटी है हाइड्रो। ठीक है, क्लियर। सो हाइग्रो और हाइड्रो दोनों ध्यान रखना, हाइड्रो डेंसिटी के लिए है और हाइग्रो जो है ह्यूमिडिटी के लिए। क्लियर है। Next, which of the following devices is used to measure extremely high temperature? अभी हमने किया है pyrometer, photometer intensity of light है, फोनोमीटर क्या है, फोन जो है यानी ये हमारी साउंड की फॉर्म में, इंटेंसिटी ऑफ जो साउंड है वो क्या है, वन फोन के इक्वल होती है। ठीक है, जिसको हम फर्दर डेसिबल में कन्वर्ट कर देते हैं। तो फोनोमीटर से क्या मेजर करेंगे हम, इंटेंसिटी ऑफ साउंड। ठीक है, देन बात करते हैं पिक्नोमीटर की। पिक्नोमीटर क्या मेजर करेगा, स्पेसिफिक ग्रेविटी। स्पेसिफिक ग्रेविटी के लिए हम अनदर टर्म जो यूज करेंगे वो होती है आपकी रिलेटिव डेंसिटी।
ठीक है, रिलेटिव डेंसिटी का मतलब किसी भी लिक्विड की डेंसिटी किसके कंपैरिजन में मेजर करेंगे हम, divided by density of water at 4 degree Celsius, क्योंकि यहाँ पे इसकी डेंसिटी जो है मैक्सिमम होती है। ठीक है, चलिए next, which of the following thermometers is known as pyrometer? Pyro मतलब जो हाई टेम्परेचर को मेजर करेगा, तो इनमें जो सबसे हाई टेम्परेचर मेजर कर सकता है वो होगा आपका रेडिएशन, यानी जो सन से रेज आते हैं ना उसको भी मेजर कर लेता है, तो रेडिएशन थर्मोमीटर हो गया आपका। थर्मो इलेक्ट्रिक यानी हमारा जितने भी रेजिस्टर वगैरह होते हैं उसमें यूज किया जाता है। गैस थर्मोमीटर यानी गैसेज का जो प्रेशर या वॉल्यूम चेंज होगा उसकी वजह से आपका टेम्परेचर में क्या चेंज आया। और लिक्विड थर्मोमीटर में यानी हम यहाँ पे लिक्विड फिल करते हैं, यहाँ पे गैस फिल करेंगे, तो इससे पता लग जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट है आपका the thermometer which use to measure 2000 degree Celsius temperature is. देखिए जो गैस थर्मोमीटर होता है उसकी रेंज होती है कितने टेम्परेचर को मेजर कर सकता है, माइनस वन एटी थ्री डिग्री सेल्सियस से लेके आपका हंड्रेड तक। ठीक है, मरकरी थर्मोमीटर होता है उसका होता है माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से लेके वन वन टेन डिग्री सेल्सियस तक। ठीक है, टोटल रेडिएशन का आपका बहुत ही ज्यादा होता है सेवन हंड्रेड से लेके फोर थाउजेंड डिग्री सेल्सियस तक। और जो स्टीम प्रेशर होता है उसका होता है आपका माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस से लेके आपका टू एटी। ठीक है, तो ये है आपके, तो सबसे ज्यादा कौन मेजर कर सकता है आपका टोटल रेडिएशन थर्मोमीटर। क्लियर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पैर हेलियो। हेलियो मतलब सन के लिए यूज किया है। ठीक है, हेलियो हम किसके लिए यूज करते हैं, सन के लिए। और अभी तक हम क्या करते आ रहे हैं, सन के लिए, यानी जो रेडिएशन है वो टेम्परेचर हम मेजर करते आ रहे हैं किससे, पायरोमीटर से। तो क्या हो जाएगा, सोलर रेडिएशन के लिए हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका what is measured by manometer. Manometer से हम जो गैसेज का प्रेशर है वो मेजर करते हैं। क्या मेजर करते हैं, प्रेशर ऑफ गैसेज। तो बाकी जो है एयर प्रेशर को हमने देख लिया है बैरोमीटर से, डेंसिटी याद हो गया होगा, हाइड्रोमीटर, ध्यान रखना हाइड्रो नॉट हाइग्रो, ठीक है, जी और डी का डिफरेंस है। Pressure of oil on the surface, इसको हम सरफेस टेंशन के फॉर्म में मेजर करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है आपका which of the following pair is not correctly matched. हमें इनकरेक्ट ढूंढना है। जो ओडोमीटर होता है, गाड़ियों में भी देखा होगा आपने, स्कूटी में, बाइक में, ये बताता है कि आपकी गाड़ी कितनी चली हुई है, ठीक है, दस हजार किलोमीटर है, बीस हजार है, कितना डिस्टेंस उसने कवर किया है। So distance covered by motor vehicle. Odometer जो होता है वो होता है जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, यानी वो वेव्स हैं जिनके अंदर इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक दोनों प्रॉपर्टीज होती हैं, उनकी वेवलेंथ को मेजर करने के लिए। लेकिन इसने क्या दिया हुआ आपको, फ्रीक्वेंसी, ठीक है। सो क्या आएगा यहाँ पे, वेवलेंथ। ऑडियोमीटर क्या है, device for measuring sound intensity, ठीक है। देन हम बात करते हैं एमीटर की। एमीटर जो है क्या करता है, करंट को मेजर करता है, इलेक्ट्रिक करंट, लेकिन इसने क्या दिया हुआ है, इलेक्ट्रिक पावर। पावर को हम करते हैं वोट मीटर, ठीक है, पावर। और एमीटर क्या मेजर करता है आपका, करंट। तो आपके रॉन्ग में दो आंसर हो जाएंगे। क्लियर है? कभी कभी ऐसे क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं कि जिनके एक से ज्यादा आंसर होते हैं, तो या तो उस क्वेश्चन को डिलीट ही कर दिया जाता है या फिर उसका आपको एक्स्ट्रा नंबर दे दिया जाता है। तो उसे सोल्व जरूर करके आना, ये मत सोचना कि दोनों है तो हम कौन सा लगाएं। Which instrument is used to measure atmospheric pressure? Atmospheric pressure के लिए हमने देख लिया है क्या यूज करेंगे हम। एटमॉस्फेरिक प्रेशर को हम बार में मेजर करते हैं, तो इंस्ट्रूमेंट क्या होगा, बैरोमीटर, ठीक है, hydrometer density of liquid, manometer pressure of gases और हाइग्रोमीटर ह्यूमिडिटी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका लिक्विड, यानी liquids which is used in simple barometer. Barometer में हम कौन सा लिक्विड यूज करते हैं जनरली? जनरली हम यूज करते हैं मरकरी, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसकी डेंसिटी ज्यादा होती है। जो मॉलिक्यूल्स हैं, किसके मॉलिक्यूल, जो मरकरी के मॉलिक्यूल्स हैं उनके अंदर कोहेसिव फोर्स ज्यादा होता है। कोहेसिव मतलब जो फोर्स सिमिलर टाइप ऑफ मॉलिक्यूल के बीच में काम करता है, ठीक है। और जैसे मान लो Hg और H2O है, तो ये अच्छे से काम नहीं करेंगे, मतलब इनके बीच में बहुत ही कम अट्रैक्शन होगा। जब दो डिफरेंट मॉलिक्यूल के बीच में कोई फोर्स काम कर रहा है तो होगा एडेसिव, और जो सेम के बीच में होगा वो होगा कोहेसिव। क्लियर है? सो हम क्या यूज करते हैं, mercury. Density of milk can be obtained by the use of, हमने पढ़ा डेंसिटी ऑफ लिक्विड्स हम किस में मेजर कर रहे हैं, हाइड्रोमीटर। ब्यूटायरोमीटर से हम क्या मेजर करते हैं, फैट कंटेंट कितना है आपके मिल्क के अंदर, ठीक है। और लैक्टोमीटर से हम उसका मेजर करते हैं प्योरिटी ऑफ मिल्क।
क्लियर? थर्मोमीटर से आपको पता ही है हम टेम्परेचर मेजर करते हैं। Which instrument is use for measuring humidity in the air? Air के अंदर ह्यूमिडिटी को अगर मेजर करना है तो हम क्या यूज कर रहे हैं? हाइग्रोमीटर। हाइड्रोमीटर कर चुके हैं, डेंसिटी, ठीक है। स्पेक्ट्रोमीटर और यूडियोमीटर क्या है? स्पेक्ट्रम आपने पता है ना कि जब भी कोई हम व्हाइट लाइट लेते हैं और उसे प्रिज्म से पास कराएंगे तो वो एक कलर के अंदर चेंज हो जाएगी, इसे हम स्पेक्ट्रम बोलते हैं। तो इस पर्टिकुलर किसी भी वेव्स की रेंज को मेजर करने के लिए हम क्या करेंगे? स्पेक्ट्रोमीटर। क्लियर है? जो यूडियोमीटर क्या होता है, यानी मिक्सचर ऑफ गैसेस के अंदर, ठीक है, उन मिक्सचर ऑफ गैसेस के अंदर किसी भी गैस का वॉल्यूम क्या है, volume in mixture of gases, and साथ में उसके अंदर क्या फिजिकल या फिर क्या केमिकल चेंज आते हैं वो सारा मेजर किया जाता है किससे? यूडियोमीटर से। क्लियर? नेक्स्ट हम बात करते हैं हाइग्रो। हाइग्रो हम देख चुके हैं, अब तो याद भी हो गया हो गया। ह्यूमिडिटी इन एटमॉस्फेयर कितना है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो गया आपका बैरोमीटर, याद हो ही जाएगा बार बार लिख के आपको, है ना। हाई टेम्परेचर को किससे करोगे? पायरो, और वेलोसिटी ऑफ विंड आपकी एनिमो, ए एन ए भी लिख सकते हो और ई भी लिख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है आपका which of the following is correctly matched. जो थर्मोरेजिस्टर है वो इलेक्ट्रिक थर्मोमीटर में यूज किया जाता है, ठीक है। सो आपका ए करेक्ट है। जो कैपेसिटर है वो कैपेसिटेंस को मेजर करने के लिए होता है, थर्मोमीटर हीट के लिए होता है, दोनों अलग अलग हैं। Polar bipolar junction, transistor, transistor हम किस में यूज करते हैं? जब एक जोन से दूसरे जोन में जाता है तो ट्रांजिशन आती है, ठीक है। सो रेक्टिफायर किस में यूज कर रहे हैं हम? एसी को डीसी में जब कन्वर्ट किया जाता है, मतलब अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में चेंज कर देता है रेक्टिफायर, ठीक है। जंक्शन डायोड मतलब आपने सुने होंगे पी और एन डायोड जो होते हैं, ठीक है, वो इसमें यूज नहीं किए जाते। एम्पलीफायर क्या करता है? एम्पलीफायर एम्पलीफाई करता है। कहने का मतलब ये है, जब घर के अंदर आपको देखा होगा कभी कभी डिम लाइट आती है, लेकिन उसे इंक्रीज करने के लिए हमारी वोल्टेज के अंदर क्या होता है? एम्पलीफायर होता है, मतलब वोल्टेज को बढ़ा देता है ताकि आपका कोई भी इलेक्ट्रिक इंस्ट्रूमेंट या इलेक्ट्रिक अप्लायंस जो है वो जले नहीं, ठीक, क्लियर। सो एम्पलीफाई क्या करता है? Increase the voltage.
क्लियर है? नेक्स्ट है आपका the velocity of wind is measured by. हम बात कर रहे हैं वेलोसिटी ऑफ विंड की, ठीक है। बैरोमीटर हमने देखा, बैरोमीटर क्या है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए है, हाइड्रो डेंसिटी के लिए है। अब इन दोनों को हम अगर देखें तो विंड वेन और एनेमोमीटर दोनों ही मोटर व्हीकल में यूज किए जाते हैं। किस लिए व्हीकल्स में यूज होते हैं? विंड वेन तो क्या बताएगा, सिर्फ स्पीड को, ठीक है, और एनीमोमीटर जो है स्पीड विद डायरेक्शन, मतलब वेलोसिटी को, तो क्या होगा, एनीमोमीटर आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो ये था आपका MCQ सीरीज का Lecture 3, जिसके अंदर आपको कराया गया Measuring Devices। तो ऐसे ही हमारे साथ बने रहना, हमारी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you, good luck for your exam.